मंदसौर खानपुरा बरगुंडा मोहल्ले में गिरा मकान, राधा नामक महिला हुई घायल, पहुँचाया जिला अस्पताल पास में चल रहा था मकान का निर्माण। मंदसौर खानपुरा बरगुंडा मोहल्ले में आज एक मकान का निर्माण कच्चे मकान के पास चल रहा था और कच्चे मकान की दीवार से कुछ मिट्टी निकाली गई पास के व्यक्ति द्वारा, जिससे दीवार गिरने से मकान गिर गया और तीन लोग घर के अंदर थे। दो जान बचा कर भागे और राधा नामक महिला पर मकान गिरने से वह घायल हो गई। आसपास के लोगों द्वारा तुरंत पुलिस कंट्रोल रूम, कोतवाली पुलिस और नगरपालिका को सूचना दी। आसपास के लोगों ने तुरंत घायल महिला को निकाला और उपचार के लिए जिला अस्पताल मंदसौर भेजा। घायल महिला के भाई द्वारा बताया गया कि राधा पति दीपक बरगुंडा घायल हुई है, जिसको उपचार के लिए जिला अस्पताल ले जाया गया है। भगवान का शुक्र था कि ज्यादा चोट नहीं लगी है, पर बड़ा हादसा होते हुए टला है। बताया जा रहा है कि घर के पास में ही एक मकान का निर्माण चल रहा था और जिस कारण से यह दीवार गिरने से मकान गिर गया और कच्चा मकान होने के कारण मकान जल्दी गिर गया। जैसे ही सूचना आसपास के लोगों को लगी तो बड़ी संख्या में महिला, पुरुष और बच्चे एकत्रित हो गए। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी को भी सूचना मिली, मौके पर पहुँचे और परिवार के लोगों से चर्चा की। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी द्वारा दो बजकर पंद्रह मिनट पर शुक्रवार को बताया कि मंदसौर के खानपुरा बरगुंडा मोहल्ले में आज एक मकान गिरने के कारण एक महिला को मामूली चोट लगी है, जिसको अस्पताल पहुँचाया गया है। मंदसौर शहर में कच्चे कई मकान जर्जर अवस्था में हो रहे हैं और नगरपालिका द्वारा कई समय से उन्हें नोटिस दिए जा रहे हैं कि तोड़ने के लिए, पर उनके द्वारा तोड़ने की कार्रवाई नहीं की जा रही। बारिश के कुछ समय पहले नगरपालिका इन मामलों को लेकर संज्ञान लेती है और नोटिस देकर फिर भूल जाती है। ऐसे जर्जर मकान के मालिकों पर नगरपालिका द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जाती, जिससे इस प्रकार के बड़े हादसे हो जाते हैं, जिसके बाद जिम्मेदारों पर भी आरोप लगाए जाते हैं। मौके पर नगरपालिका के कर्मचारी पहुँचे जेसीबी लेकर, पर इस तरह कोई बड़ा घटनाक्रम नहीं हुआ था जिससे जेसीबी का उपयोग किया जा सके। वापस नगरपालिका के अधिकारी कर्मचारियों को पुलिस द्वारा लौटाया गया।
क्या कहना है इस बारे में?
ये बरगुंडा मोहल्ला है, यहाँ पर ये राधा बरगुंडा इनका मकान है और इनके पड़ोस में एक कार्य चल रहा है और उसी में ये एक मकान इनका गिर गया था जिसमें राधा और उनकी बच्चियाँ यहाँ पर थी। राधा को हल्की सी हाथ में कहीं चोट आई है और दिखाने डॉक्टर के यहाँ गई, बाकी सुरक्षित है।
Thank you.
ये खानपुरा क्षेत्र है बरगुंडा मोहल्ला है और यहाँ पे क्या पड़ोस में मकान बन रहा था और पुराना मकान था दीवार पास में थी जो वो गिर गया। और इसमें कुछ हमारी सिस्टर है राधा पिता दीपक उसके थोड़ी सी चोट आई है।
हाँ।
हाँ।
क्या बड़ा हादसा होते हुए टला है क्या लगता है?
नहीं हाँ वो टला तो है लेकिन भगवान ने ज़्यादा बड़ा हादसा नहीं हुआ भगवान का शुक्र है और बाकी तो उनको सरकारी अस्पताल में ले गए हैं इलाज के दौरान।
क्या जो घायल हुए उनको कहाँ पहुँचाया गया? क्या नाम आपका?
मेरा नाम मनोज वर्मा है।